माँ कामाख्या। हम गुरु कराल रुद्र तारा कौलाचार्य जी आप सभी का पुनः स्वागत करते हैं हमारे इस YouTube चैनल महातंत्र ज्ञान 2022 के अंदर। माँ भगवती काम रूपिणी महाकामेश्वरी देवी सभी का कल्याण करे, सभी को हष्ट पुष्ट रखे, काया निरोगम रखे और आप सभी का कल्याण करे। तंत्र साधना के इस क्षेत्र में हम गुरु कराल रुद्र तारा कौलाचार्य जी आप सभी को तंत्र साधना से रिगार्डिंग एक इम्पोर्टेंट जानकारी जो कि माँ भगवती माँ आनंददायिनी, माँ मोक्षदायिनी, माँ भगवती श्री मदानन माता के बारे में है, जिसको लोग जो है मदान की मसानी भी बोलते हैं। कुछ लोग इनको जो है दूधनी माई के नाम से भी जानते हैं, कुछ लोग इनको मदानन माता के नाम से भी जानते हैं, कुछ लोग इनको <coughs> योग माया माता के नाम से भी जानते हैं, कुछ लोग इनको विंध्यवासिनी के भी नाम से जानते हैं, कुछ लोग इनको माँ भैरवी रूप में भी इनका पूजन करते हैं। तो <coughs> माँ भगवती अलग <coughs> अलग अलग स्थानों पे अलग अलग रूप में पूजी जाती है अलग अलग स्थान पे इनके अलग अलग प्रकार से आराधना की जाती है। माँ भगवती <clears throat> राजराजेश्वरी त्रिपुरा सुंदरी जयंती के दिवस पर माँ भगवती मदानन देवी या माँ भगवती भैरवी देवी की आराधना विशेष रूप में फलदायी होती है, पुण्यदायी होती है। तो इसी टॉपिक पर हम गुरु कराल रुद्र तारा कौलाचार्य जी अपने कुछ विचार प्रस्तुत करने वाले हैं। तो आप सभी वीडियो के साथ आप चिपक जाइए अच्छे तरीके से, क्योंकि आज हम माता मदान वाली के पूरे इतिहास के बारे में आपको बताने वाले हैं कि इसकी पूजा सर्वत्र सर्वप्रथम कहाँ हुई, किसने इसका पूजन इतिहास लोग किस प्रकार से पूछते हैं। तो ये सब जानकारी आज हम जो है क्लियरली आप सभी को देना चाहते हैं। माँ भगवती भवतारिणी मदानन देवी जो है इसका इतिहास आज का नहीं है, इसका इतिहास बहुत पुरातन समय से चला आ रहा है। ये उससे भी पूर्व का है, जिस समय जो है समाज का या।
सभ्य समाज का जो है स्थापत्य हुआ था या तंत्र विद्या का स्थापत्य सभ्य समाज के बीच में फैला था। उस समय से ही माँ भगवती की आराधना की जा रही है, लेकिन उस समय इसकी पूजन पद्धति का विधान अलग था, आजकल इसकी पूजन पद्धति का विधान अलग है। दोनों प्रकार से ही भगवती का आराधना साधना जो है अच्छे तरीके से किया जा, जाता रहा है। अब बताते हैं कि इसका इतिहास क्या है, किसने माँ भगवती की सबसे पहले आराधना की। प्रक्रमण शुरू करते हैं भगवती का, माँ मदानन माता का, महाविद्या क्रम से, क्योंकि मदानन नाम इसको बाद में जाकर के मिला, जब भगवती ने अपना स्थान मदान में जाकर के लिया, तब इसको मदानन नाम कहा जाने लगा, मदानन रूप में माना जाने। लेकिन भगवती असल रूप में माँ त्रिपुरा भैरवी रूप है, समझे। कामराज जो ऋषि थे उन्होंने सर्वप्रथम माँ भगवती मदानन देवी की आराधना की थी। उन्होंने ही <coughs> माँ भगवती भवतारिणी को जो है सर्वप्रथम जागृत किया था। जो उनके सर्वप्रथम पुजारी थे वो कामराज जी महाराज थे। जिस समय आप ऋषि न्याद में भगवती का आराधना करते हैं, उस समय भगवती की आराधना के साथ श्री कामराज ऋषि का आपको पूजन करना पड़ता है, अन्यथा माँ भगवती की आराधना पूर्ण नहीं होती। भगवती मूल रूप में भगवान श्री कृष्ण की उपासिका है, भगवान कृष्ण की संगिनी है। आपने सुना होगा ललिता सखी के बारे में। ललिता कुंड भी जो है वृंदावन में आज विराजमान है। ललिता सखी जो है।
महाराज को कंस जिस समय उनकी हत्या करने वाला था तो उस समय पे एक देवी का प्रगटत्य हुआ था यशोदा माई के गर्भ से। ज्यादातर लोग जानते ही होंगे इस बात को, है ना, जिसको योग माया बोला गया था, जो कि कंस के हाथ से निकल गई थी, जिसी ने बताया था कि तुम्हारा काल आ गया, उसी देवी को योग माया बोला गया, जो कि अंत समय तक भगवान श्री कृष्ण के साथ रही। समय समय पर इसने अपना स्थान जो है ग्रहण किया। जिस स्थान पे ये देवी जा करके विराजमान हुई थी उस स्थान को विंध्याचल पर्वत बोला गया। विंध्याचल पर्वत आज भी यूपी के विंध्याचल क्षेत्र में विराजमान है, जिसको माँ विंध्यवासिनी के नाम से भी जाना जाता है। ये भी माँ मदानन का ही एक स्वरूप है और माँ मदानन ही है ये भी। तो जिस समय भगवान श्री कृष्ण जो है <clears throat> भगवती की आराधना साधना जिस समय जो इनके पुजारी लोग जो किया करते, भगवान श्री कृष्ण कौरवों पांडवों के साथ कुरुक्षेत्र में आया करते युद्ध के लिए, जब महाभारत का युद्ध चालू हुआ था, तो उस समय पे सर्वप्रथम मां भगवती की उनसे प्रार्थना थी कि मैं कि मुझसे अधिक प्रेम आप ललिता विशाखा सखी को आप करते हो। ललिता तो इसी का ही स्वरूप है, लेकिन आप विशाखा सखी को अधिक प्रेम करते हो, आप आप जो है राधा सखी को आप अधिक प्रेम करते हो। वो हमसे पहले आपके दर्शन कर लेते हैं, लेकिन हमें भी मतलब हम आपकी सखी हैं, संगिनी है आपकी।
आएगा। सबसे पहले तुम ही हमारा दर्शन करोगी। तो भगवती का वास हर चौराहे पे होने लगा तो जिसके कारण माता को चौक चौराहे की माता बोला जाने लगा। समझे? चौक चौराहे की माता भगवती को बोला जाने लगा। भगवती <coughs> चौक चौक चौराहे पे वास करने लगी। लोग चौराहे वाले इसको बोलने लगे। समय के अनुसार कालांतर में समय बदला। <clears throat> कौरवों पांडवों का भी जो है समय चला गया, महाभारत काल का समय चला गया। उस समय भारत में राजा मुगलों का। तो मुगल राजाओं ने <coughs> भगवती श्री जगदम्बिका माँ मदानन के मंदिर को तोड़ने का प्रयत्न किया। ये काली रूप में ही पूजा करते, विंध्यवासिनी के रूप में पूजा करती। बार बार इनके मंदिरों को लूटा जाने लगा बार बार मंदिरों की मूर्तियों को ध्वस्त किया जाने लगा। तब माँ भगवती ने के जो पुजारी थे उन्होंने माँ की आराधना की कि हे माँ भगवती, आपके मंदिर में किस प्रकार से हम पूजा करें, हम ऐसा क्या करें कि जिससे हम अपने से सिद्ध स्थान की बेअदबी होने से बचा सके। तो माँ भगवती मदानन ने आशीर्वाद दिया कि आप ऐसे प्रसाद का हमें भोग लगाइए कि जिसकी भेंट मुस्लिम लोग नहीं खाते। तब माँ को वराह की बलि चढ़ने लगा था। माता के मंदिर में वराह की जो है बलि जो है चढ़ने लगी। धीरे धीरे करके माता की जो वरी जो बलि है वो वराह की चढ़ने लगी। उसके बाद माँ चौराहे पे वास करती थी। माँ ने वचन दिया को जो है ये आशीर्वाद था भगवान कृष्ण के द्वारा कि हर चौराहे पे तुम्हारा वास होगा।
जो एक औरा होता है वो शमशान तक निहित होता है। शमशान में वो शक्तियाँ निवास करती हैं जो मृत्यु लोक और जीवन लोक के मध्य निवास करती हैं। अर्थात ना तो उनको गति मिल पाती है, ना तो वो जीवित हो पाती हैं। तो भटकती आत्माएँ शमशान में निवास करती है। किंतु हर प्रकार की जो शक्ति होती है वो चौराहे से ही निकल के जाती है। हर प्रकार की शक्तियाँ वो मैदानों से निकल के शमशान में जाएगी। तो अगर वो शक्ति निकल के जाएगी तो वो चौराहे पे ही होकर के जाएगी, वो किसी रास्ते से ही होके जाएगी, वो उड़ के नहीं जा सकती शक्ति। शमशान में वही शक्तियाँ वास करती हैं जिसकी एक लिमिटेशन है, लेकिन चौराहे, लेकिन मैदान में हर शक्ति वास कर सकती है। तो इस शक्ति की जो पहुँच है वो हर प्रकार की शक्तियों के साथ है। इसकी आराधना के बिना, इसकी साधना के बिना बड़े से बड़े तांत्रिक, बड़े से बड़े साधक कुछ भी नहीं कर सकते। एक तिनका भी इसकी आराधना के बिना नहीं हिल सकता। तंत्र में जागृति प्राप्त करने वाले जो साधक हैं, जो लोग बोलते हैं कि आराधना करते हैं, साधना करते हैं, रोड पे चलता हुआ जो भूत है ना, वो भी इसकी इच्छा के बिना नहीं चल सकता। आप किसी का रोग काट रहे हो, आप साधना भी कर रहे हो, अगर कोई देवी की भी आराधना, किसी भी देवी की आराधना अगर आप कर रहे हो ना, तो वो तब तक नहीं ठीक हो सकती जब तक माँ मदानन उसको आगे रास्ते पे बढ़ने का उसको जो है आज्ञा नहीं देगी, तब तक वो देवी खड़ी रहेगी, ये जा नहीं सकती आगे कोई भी देवी, बड़ी से बड़ी देवती देवी। <clears throat> इवन आपकी मृत्यु भी माता मदानन के हाथ के नीचे से निकल के ही जाती है। तो हर शक्ति के ऊपर इस देवी का कंट्रोल बोला गया, क्योंकि ये मृत्यु चक्र की देवी है। और आपकी लग्न चक्र में इस देवी का, का जो स्थान है वो सात चक्रों के साथ विराजमान है। ये, ये देवी किसी एक चक्र में विराजमान नहीं है।
सकते। समझे? बोला जाता है ना कि सात फेरे भी अगर लिए जाते हैं तो वो भी इसी माँ मदानन की पूजा के कारण ही लिए जाते हैं, क्योंकि ये सात बंधनों में बाँध देती है तुमको। मतलब जीवन के सात चक्र होते हैं, सात ऋषि होते हैं, सात कॉन्टिनेंटल है, साउथ एशिया, अफ्रीका, यूरोप, भारत, एशिया, भारत को जो कि एशिया पैसिफिक में आता है, तो आप देख लीजिए सेवन होते हैं। सप्त सिंधु या सप्त सागर बोले गए हैं, बोले हैं सात समुद्र पार शक्तियाँ विराजमान है। अगर आपको अमेरिका जाना तो आपको सात समुद्र पार जाना पड़ेगा। तो इन सब सात चक्र की जो शक्तियाँ होती हैं उसके ऊपर देवी मदानन का अधिकार होता है। सात जो नंबर होता है ये देवी का स्वरूप बोला गया मदानन माता का।
अब बात आती है कि गृहस्थ लोग जो होते हैं वो इसकी आराधना साधना किस लिए करते हैं। घर में किसी भी प्रकार की नकारात्मकता को दूर रखने के लिए, समृद्धि प्राप्ति के लिए, ऐश्वर्य प्राप्ति के लिए, तंत्र साधना की प्राप्ति के लिए, अपने व्यापार वृद्धि के लिए, अर्थात ए टू जेड जितनी प्रॉब्लम्स हैं उनके निवारण के लिए और अनंत शक्तियों की प्राप्ति के लिए इस देवी की गुप्त आराधना साधना की जाती है। जो सात्विक विधान में देवी की आराधना करते हैं वो माता को काल रात्रि के रूप में पूजते हैं। जो तामसिक विधान में देवी की आराधना करते हैं माता मदानन या मदान की मसाणी के रूप में इसकी आराधना करते हैं, माँ भैरवी के रूप में इसकी आराधना करते हैं। और जो राजसीय रूप में भगवती की आराधना करते हैं वो माँ को त्रिपुरा चक्रमालिनी माता के रूप में इसको जो है पूजा करते हैं, माँ को बाला सुंदरी के रूप में पूजते हैं। ये सब नाम माता मदानन के ही हैं। माँ भगवती की दो सवारियां विशेष बोली गई हैं, एक काला कुत्ता और दूसरा गधा, जिसको घोटक बोला जाता है या तुड़क भी बोला जाता है इसको। भगवती जिस समय क्रोध रात्रि स्वरूप में होती है, अर्थात भगवती तुम्हारी अज्ञानता का नाश करते हैं, बोलता है तुम गधे हो बोला जाता है ना, अर्थात तुम्हारे अज्ञानता का जब भगवती नाश करती है, तुम्हारे विकारों का जब भगवती नाश करती है, तब भगवती गधे पे सवार होकर विराजमान होती है। और जब भगवती तुम्हारे अनंत काल तक तुम्हें शक्ति प्रदान करती है, तुम्हारा कल्याण करती है, तुमको तंत्र विद्या में पारंगत करती है, तब भगवती काले कुत्ते पे विराजमान होकर आती है। यह भगवती की दो सवारियां विशेष बोली गई हैं।
ये कंट्रोल में नहीं आती किसी के, ऐसा है। लेकिन जो साधक इसको साध्य कर ले, उसके जीवन में दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की होती है उसके जीवन में। इसकी आराधना से असाध्य से असाध्य काम को पल में जो है कंप्लीट किया जा सकता है। ये शक्ति ऐसी है जो इस लोक और परलोक में आपको जो है पल से पहुंचा सकती है। हर प्रकार की शक्तियां तो आपको देने में सक्षम है। तो अब इसकी आराधना जो लोग करते हैं, उनको जो माता मदानन के दिए घर में लगाते हैं, वो घर के अंदर ना लगाएं, वो घर के बाहर इसका स्थान बनाया जाता है। कुछ लोग इसको थान पूजना बोलते हैं, थाना वाली माई भी कुछ लोग इसको बोलते हैं, बोलते हैं ना आपके यहाँ पे कि कलर थानों, कलर मैदानों में पूजने वाली थाना वाली माई, कुछ लोग ऐसा भी बोलते हैं इसको। वो थानों का मतलब होता है स्थान, खुला स्थान। देवी कभी ऐसा छत के नीचे नहीं पूजती, इसकी पूजा कभी नहीं हो सकती छत के नीचे, इसलिए इसका स्थान बनाया जाता है घर के बाहर, घर की जो है बाउंड्री के बाहर। और भगवती को वाराह की बलि दी जाती है, जिससे भगवती प्रसन्न होती है, क्योंकि उस समय पे भगवती ने धर्म की रक्षा के लिए इस वाराह की बलि को स्वीकार किया था। इसलिए अगर आपको भी किसी भी प्रकार की सुरक्षा चाहिए, आप चाहते हैं कि भगवती आपसे शीघ्र प्रसन्न हो जाए, तो भगवती को वराह की बलि या सुअर की बलि दी जाती है। भगवती को <clears throat> जो पूजने का जो समय है वो मध्यरात्रि बोला गया है। मध्यरात्रि के समय में महामाई को पूजना पड़ता है। ये मां भगवती अत्याधिक विकराल स्वरूप के, इसकी आराधना घर में नहीं की जा सकती। भगवती के जो दिए होते हैं, दिया बाती घर के अंदर नहीं करना चाहिए, घर के बाहर करना चाहिए। थान लगा करके, स्थान बना करके वहां पे भगवती को शराब का प्याला, सुअर की बलि इत्यादि, मिठाई, अंडे, कलेजी, सुपारी इत्यादि, लौंग पतासे इत्यादि और मालपुए।
जो प्रसाद है ये माँ भगवती का तमस्व प्रसाद है। ये प्रसाद सभी को माँ भगवती को चढ़ाना ही पड़ता है। तो इसी के साथ माँ भगवती का जो मंत्र जाप जो होता है वो मध्यरात्रि का बोला गया। भगवती की आराधना नग्न अवस्था में की जाती है। इसकी आराधना कभी भी वस्त्र पहन की नहीं होती, क्योंकि भगवती आडंबर मानती है और खुलेपन का प्रतीक है देवी। इसलिए भगवती की आराधना नग्न अवस्था में की जाती है। कपड़े उतार के भगवती की आराधना की जाती है। मध्यरात्रि में इक्यावन घटों को कम से कम अपने ऊपर डालना पड़ता है जब इसकी आराधना की जाती है। घट अपने ऊपर तो चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, ऐसा है भगवती की आराधना सात महीने तक की जाती है, तब जाके भगवती प्रकट होती है और आपके कार्य करती है। इसका गुप्त मंत्र हम यहाँ नहीं बता सकते क्योंकि इसकी दीक्षा लेना पड़ता है और बिना गुरु के इसकी आराधना करना बहुत ही ज्यादा भयंकर कार्य परिणाम लेकर के आता है। बिना आराधना गुरु के मार्गदर्शन में इसकी आराधना करना मौत को मासी कहने के समान है। तो इसका मंत्र जाप जो होता है वो करना पड़ता है साथ में। इसका मंत्र जाप माला के माध्यम से नहीं होता है, बहुत सी चीजें होते हैं जिसके माध्यम से होता है जो हम यहाँ नहीं बता सकते। गुप्त विधि है, गुप्त मार्ग है। स्त्री यदि इसकी आराधना करती है उसमें मेंसेस का कोई महत्व नहीं रहता। अगर पुरुष आराधना करता है उसको ब्रह्मचार्य रहना पड़ता है इसकी आराधना में, क्योंकि भगवती साक्षात ब्रह्मचार्य स्वरूप है। खुले विकराल केश होने चाहिए स्त्री के भी, और उस समय स्त्री को घर परिवार से दूरी बना लेना चाहिए। दिन के समय सोना नहीं चाहिए और इसकी आराधना घर के बाहर ही करनी चाहिए। घर के अंदर अगर आप दिए लगाते हो छत के नीचे इसके दिए कभी मत लगाएं। घर के बाहर इसका स्थान बनाएं, वहां पे इसके दिए जोड़ें। और इसका कभी एक दिया नहीं लगता, दो दिए इसके साथ में लगाया जाता है। तो ऐसा है, गुरु बिन ज्ञान ना होए, गुरु सेवा करनी पड़ती है इस चीज को प्राप्त करने के लिए। ये वाइल्ड फॉर्म है दुर्गा की, कि जिसको प्राप्त करने के लिए अत्यधिक मेहनत करनी पड़ती है। महाविद्या क्रम में इसी को माँ भैरवी बोला गया है और सतत्व विधान में इसी को माँ कालरात्रि बोला गया है। बारह कुलों में ये तंत्र के बारह कुल बोले गए हैं, बारह कुलों में ये भगवती विराजमान है। प्रत्येक लगभग।
जो चौराहे का प्रसाद होता है वो माँ मदानन का ही होता है। जो भी चौराहे पे आप प्रसादी जो है आप चढ़ाते हो, कुछ भी आप चढ़ाते हो, वो माँ भगवती मदानन का ही होता है। उसके ऊपर उसी का अधिकार है और किसी शक्ति का अधिकार नहीं है। तो ये भगवती आनंददायिनी, मोक्षदायिनी है, सब कुछ देने में सक्षम है। तो इसकी आराधना साधना त्रिपुरा सुंदरी जयंती से आप कर सकते हो। इसे काम पूर्ण होता है। <clears throat> दरबार खुल गया है गुरुजी। नहीं बच्चे, बीस बीस लोगों को, को ही बुलाया जा रहा है दरबार पे, ज्यादा को जो हम भीड़ इकट्ठी नहीं कर रहे हैं। हम दरबार के ऊपर सिर्फ बीस लोग बच्चे जो कि हमसे आज्ञा लेके आते हैं, सिर्फ वही बच्चे आ रहे हैं, इससे ज़्यादा हम अलो नहीं कर रहे हैं। ऐसे हमसे आज्ञा लेके ही वो बच्चे आए जिनको आना है। बीस से ऊपर एक दिन में अलो हम नहीं करते हैं, बीस परिवारों से ऊपर को। तो दर्शन भी करने का अलो नहीं रहता है उनको, सिर्फ मतलब एक पर्दे से जो है मिला जाता है, और शिष्य बच्चों को मना ही नहीं है, खैर ऐसा है। तो <clears throat> Bhagwati की दीक्षा ग्रहण करना चाहिए, तब जाके इसका आशीर्वाद पूर्ण मिलता है। जय श्री महाकाल, जय माँ कामाख्या। कृपा करें माँ।